Hello friends, welcome back our channel. आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं, संडे है आपका, तो आज हम जो है क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, डाउट है बच्चों के डाउट डिस्कस करेंगे ताकि जो है आप अच्छे से समझ सको कि एग्जाम में जो है किस लेवल तक के क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है ये आपका स्टैक का है भाई, ठीक है। डेटा स्ट्रक्चर में जो आपका स्टैक है वो क्वेश्चन है और यहाँ से आपको एग्जाम में डेफिनेटली क्वेश्चन को देखने को मिलेगा। एक तो स्टैक के एप्लीकेशन में से जो है एग्जामिनर डेफिनेटली क्वेश्चन पूछता है। डेफिनेशन तो अब स्टैक की नहीं पूछी जाती क्योंकि बहुत ही आसान है और अब जो है बहुत सारे एग्जाम्स में आ चुकी है, बट फिर भी आ सकती है, ठीक है, लेकिन बहुत बेसिक है, ये तो सभी को पता होता है। लेकिन ज़्यादातर जो अब लेवल जो एग्जाम के आने लगे हैं और एक आपका हम बात कर रहे हैं UPPSC EXAM की, जो कि आपका लेक्चरर लेवल का है, है ना, तो उसमें जो आपका क्वेश्चन आएगा या तो एप्लीकेशन में से पूछेगा कि स्टैक की एप्लीकेशन बताइए, या फिर ये पूछेगा कि भाई इनफिक्स को प्रीफिक्स में चेंज कीजिए, प्रीफिक्स को पोस्टफिक्स में, इस तरीके से एग्जामिनर जो है आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। तो अभी यहाँ पर देखो क्वेश्चन को ध्यान से समझना और क्वेश्चन को समझने के बाद हम एक बार जो है इससे, इससे रिलेटेड कुछ चीज़ें डिस्कस करेंगे ताकि आपको ये चीज़ें अच्छे से समझ में आए। देखो यहाँ पे ध्यान से समझो, क्वेश्चन में क्या कह रहा है, here is an infix expression. आपके पास जो है इनफिक्स की एक्सप्रेशन गिवन है, ठीक है। Suppose that we are using the usual stack algorithm. आप जो है स्टैक एल्गोरिथम को यूज कर रहे हैं और स्टैक आपका क्या होता है, कोई मुझे बताएगा? लास्ट इन फर्स्ट आउट। क्या होता है? लास्ट इन फर्स्ट आउट, ठीक है। तो ये जो है इस तरीके से हम स्टैक बनाते हैं जहां पे इंसर्शन भी एक ही एंड से होता है, डिलीशन भी एक ही एंड से होता है। तो यहाँ पर मैं एक स्टैक का आपको एग्जांपल दूं, बहुत ही बेहतरीन है और सभी बच्चे जो हैं आपने यूज़ किया होगा जब आप जाते हैं किसी की भी शादी में, है ना, जब आप किसी की भी शादी में जाते हैं तो आपको फ्रंट पे ही इस तरीके से एक टेबल लगी रहती है जिसमें इस तरीके से प्लेट्स रखी रहती हैं, ठीक है। और आपने देखा होगा भी प्लेट उठाने का भी एक एंड है और प्लेट को रखने का भी एक ही एंड है। ऐसा नहीं है कि भाई एक जगह से उठा भी आप वहीं से सकोगे और रखोगे भी आप उसी के ऊपर, ठीक है। तो आप देखो जो सबसे पहले प्लेट रखी थी वो सबसे बाद में उठेगी, यानी कि जो सबसे पहले प्लेट नीचे रखी गई थी वो बिल्कुल लास्ट में उठेगी और जो सबसे बाद में रखी गई थी वो सबसे पहले जाएगी। तो सेम प्रोसीजर है स्टैक वाला कि जो सबसे बाद में आया वो सबसे पहले जाएगा और जो सबसे पहले आया वो सबसे बाद में जाएगा। क्लियर है भाई, एग्जाम्पल से क्लियर है। और सभी बच्चे शादियों में गए हैं कि नहीं गए? डेफिनेटली गए होंगे, ठीक है। जब हम इंसर्ट करते हैं उसको पुश कहते हैं, इसलिए डिटेल में थोड़ा बता रही हूँ ताकि जो है आपका स्टैक का जो कंसेप्ट है वो अच्छे से बिल्डअप हो जाए, इस टॉपिक को आप अच्छा कर सको, ठीक है। और जहां से डिलीट करते हैं उसको कहते हैं पॉप। क्लियर है? इतना क्लियर है? बिल्कुल क्लियर होगा, सभी को क्लियर होगा, ठीक है, इतना क्लियर है, ओके। अब देखो क्वेश्चन बहुत ही आसान है, बहुत ही ज्यादा। इनफिक्स आपको दे रखा है, और आपको बोल रहा है कि जब हम इसको इनफिक्स से पोस्टफिक्स में चेंज करेंगे तो जब हम स्टैक में इसकी एंट्री करवाएंगे तो मैक्सिमम जो है यहाँ पर कितने आपके ऑपरेटर्स होंगे, है ना। मतलब what will be the appear it only during the conversation of expression. Maximum number of symbol की बात हो रही है, सिंबल आपके क्या है, प्लस है, आपका मल्टीप्लाई है, ब्रैकेट है, मल्टीप्लाई है, माइनस है, ये जो सिंबल्स हैं वो कितने जो है आपको स्टैक में दिखेंगे। सीधा सा क्वेश्चन ये पूछा है कि मैक्सिमम आपको बताना है। और देखो भाई UPPSC का यही लेवल है, ये क्वेश्चन आपको डेफिनेटली एग्जाम में देखने को मिलेगा, बहुत ही अच्छे से समझना, चाहे थोड़ा सा टाइम लग जाए लेकिन मैं आपको बहुत ही आराम से समझाऊंगी ताकि जो है आप इस क्वेश्चन को एग्जाम में अच्छे से करके आ सको, ठीक है। ओके, अब हम करते हैं क्वेश्चन को स्टार्ट। क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले, हाँ चलो मैं क्वेश्चन ही समझाती हूँ आपको, उसके बाद जो है बाकी के क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे हम। तो यहाँ पे देखिए, जब इस टाइप का एक्सप्रेशन आपको दे रखा है, समझा रही हूँ तो बिल्कुल स्टार्टिंग से ही समझाऊंगी, तो आपको एक चीज पता होनी चाहिए, ये जो है एक्सपोनेंट, इसकी जो प्रायोरिटी होती है वो हाईएस्ट होती है। क्या प्रायोरिटी होती है? हाईएस्ट। इसको मैंने नंबर वन पोजीशन पे रख दिया, ठीक है। इसके बाद आता है आपका डिवाइड और मल्टीप्लाई, इन दोनों की जो प्रायोरिटी होती है वो सेम होती है। अगर मल्टीप्लाई जो है, अगर हमारा डिवाइड पहले है तो हम डिवाइड को कर देते हैं, मतलब एसोसिएटेड देखी जाती है अगर लेफ्ट टू राइट चलते हैं। अगर लेफ्ट में पहले डिवाइड आ गया तो डिवाइड को कर देंगे, पहले राइट मल्टीप्लाई आ गया तो मल्टीप्लाई को कर देंगे, मतलब ये जो प्रायोरिटी है दोनों की सेम है, दैट्स वाई इनको जो है मैंने सेकंड नंबर पे रखा है, ठीक है। इसके बाद आता है आपका प्लस और माइनस, इन दोनों की भी प्रायोरिटी सेम है, अगेन हम इसको लेफ्ट टू राइट जो है सॉल्व करते हैं, और यहाँ पर एक्सपोनेंट की जो होती है वो राइट टू लेफ्ट होती है, ठीक है। और ये इसको मैंने रख दिया थर्ड पोजीशन पे, सबसे लोवेस्ट प्रायोरिटी, तो ये आपकी क्या हो जाएगी, लोवेस्ट, ठीक है। अब हम करते हैं क्वेश्चन को सॉल्व। तो भाई ये करेगा आपका स्कैन, यहाँ पर रख दिया मैंने स्टैक, कि स्टैक में क्या क्या जाएगा, और यहाँ पर है आपकी पोस्ट फिक्स एक्सप्रेशन, है ना। नॉर्मल अगर आपको पोस्ट फिक्स बनानी है तो आप डायरेक्ट जो है इसको देख के विद इन सेकंड में बना दोगे, लेकिन आपको बताना है, आपसे ये नहीं पूछा कि आपको जो है पोस्ट फिक्स एक्सप्रेशन बतानी है, आपको बताना है कि एक टाइम पे आपको स्टैक के अंदर कितने मैक्सिमम सिंबल जो है विजिबल होने वाले हैं। तो अभी मैं जो है स्टेप बाय स्टेप करके दिखाऊंगी, तो आप ही मुझे आंसर बताओगे देख के कि कितने नंबर ऑफ स्टैक आपको जो है मैक्सिमम कितने दिखे, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने स्कैन किया किसको, फोर को, तो फोर तो स्टैक में जाएगा नहीं क्योंकि हमें तो सिंबल्स देखने हैं, हमें तो, तो फोर जाएगा आपका यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद सेकंड स्टेप में आएगा आपका प्लस, प्लस गया स्टैक के अंदर और यहाँ पर आ गया आपका फोर। थर्ड स्टेप की बात करूं तो आपका थ्री, सॉरी थ्री स्टैक में नहीं जाएगा, ये आपका जो है पोस्ट फिक्स में आ गया, क्योंकि हम बात कर रहे हैं आपके अब नेक्स्ट देखो फोर्थ पे मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई आया तो मल्टीप्लाई जाएगा यहाँ पे। एक चीज हमेशा याद रखना, इसकी हाईएस्ट प्रायोरिटी है, इसकी लोअर प्रायोरिटी। आपको पता है प्लस की जो प्रायोरिटी है वो क्या है, लोअर है, और जो आपकी मल्टीप्लाई है उसकी प्रायोरिटी क्या है, हायर है, ठीक है। तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, अगर लोअर हायर है, अगर यहाँ पे हाई होती यहाँ पे लो होती तो प्रॉब्लम होती, अगर लो हाई है तो नो प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आराम से जो है स्टैक में रहेंगे, आराम से मिलजुल के रहेंगे फ्रेंड्स की तरह, ठीक है। लेकिन अगर पहले हाई होती और बाद में लो आ जाती, हाई के ऊपर लो चीज आ जाती तो फिर दिक्कत आ जाती, ठीक है। तो अब यहाँ पे फोर और थ्री, नेक्स्ट स्टेप में देखो आपका ब्रैकेट आ गया, ठीक है भाई, हम ब्रैकेट ले लेते हैं, तो प्लस मल्टीप्लाई और ब्रैकेट, यहाँ पे फोर थ्री है ही आपका। फिर सिक्स्थ में देखो, सिक्स में आपका क्या आया, सिक्स ही आ गया, तो plus multiply bracket four three six, clear है भाई। उसके बाद देखो आपका मल्टीप्लाई आया, सेवन पे आपका आया plus multiply bracket multiply four three six, ठीक है। अब आगे कहाँ पे करूँ भाई, अगर मैंने एक जगह पे नहीं करके दिखाया तो मैक्सिमम सिंबल्स आपको पता नहीं चलेंगे, ठीक है। अब एट मैं यहाँ पे कर देती हूँ, एट नंबर पे, फिर आया आपका थ्री, फिर वापस से आपका क्या आया, थ्री आया, तो भाई यहाँ पे आपका स्टैक था और यहाँ पे आपकी पोस्ट फिक्स थी, ठीक है। तो स्टैक में आपके प्लस मल्टीप्लाई ब्रैकेट और मल्टीप्लाई, ये चार सिंबल है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे है फोर थ्री सिक्स थ्री, ठीक है। फिर आया आपका माइनस, फिर आपका क्या आ गया, माइनस आ गया नाइन नंबर पे, प्लस मल्टीप्लाई ब्रैकेट मल्टीप्लाई और माइनस। अब देखो भाई, ये आपकी हाई प्रायोरिटी थी और ये आपकी लो प्रायोरिटी थी, ये आपकी हाई थी वो आपकी लो थी, ठीक है। तो ये एक साथ जमेंगे नहीं, ये क्या कर देंगे, लड़ाई कर देंगे, भाई मेरी हाई प्रायोरिटी थी मैं लो में क्यों मानूं, है ना। तो भाई अब जो है ये जो आपका हाई प्रायोरिटी वाला ये यहाँ से पॉप हो जाएगा और ये यहाँ पे चला जाएगा फोर थ्री सिक्स थ्री मल्टीप्लाई, ठीक है। अब ये मत कहना कि मैम हमें तो पांच विजिबल हो गए थे, नहीं, जैसे ही माइनस आएगा मल्टीप्लाई भाग जाएगा, आपको पांच दिखेंगे नहीं। तो यहाँ पर हाईएस्ट कितने हुए भाई, ब्रैकेट और ये, तो हाई कितने दिखे भाई, अगेन जो है आपके पास क्या है, चार प्लस मल्टीप्लाई ब्रैकेट और माइनस, ठीक है। मल्टीप्लाई तुरंत वो चला गया है, ठीक है, वो रुका ही नहीं, खा नहीं, ठीक है। उसके बाद टेन नंबर मैंने आपको समझाने के लिए जो है ऊपर माइनस दिखाया है, अदरवाइज वो पहले ही पॉप हो जाएगा माइनस के आते ही। ओके, फिर आया आपका ट्वेल्व, ट्वेल्व आया डायरेक्ट यहाँ आ जाएगा four three six three multiply twelve, ठीक है। यहाँ पे आपका है प्लस डिवाइड ब्रैकेट माइनस, ठीक है। क्लोजिंग ब्रैकेट आई, क्या आई, क्लोजिंग ब्रैकेट आई, तो प्लस मल्टी, अब क्लोजिंग ब्रैकेट जो ब्रैकेट के अंदर है, जो ये वाला है, यह पॉप हो जाएगा, तो यहाँ पे आएगा आपका फोर थ्री सिक्स थ्री Four three six three multiply twelve और माइनस हो गया, ठीक है। अब आपके पास दो सिंबल रह गए, प्लस और मल्टीप्लाई का, तो सॉरी पहले मल्टीप्लाई हो जाएगा फिर आपका प्लस आ जाएगा। इस तरह आपका यहाँ पे सॉल्यूशन होगा। समझ में आया भाई, समझ में आया? एक बार फिर से बता देती हूँ ताकि जो है आपको जो भी कंफ्यूजन रहा हो वो आप अच्छे से, अगर मैं नॉर्मल इसकी करके देखूं, अगर नॉर्मल के मैं आपको करके दिखाऊं, four plus three multiply multiply three minus बारह, ठीक है। अब इसको सबसे पहले हम किसको सॉल्व करते हैं, हम करते हैं ब्रैकेट वाले को। तो ब्रैकेट मल्टीप्लाई की, तो हम इसी को करेंगे सिक्स थ्री मल्टीप्लाई माइनस भी ब्रैकेट में है तो फिर इसको भी करेंगे four plus three multiply three multiply बारह माइनस, समझ में आया। फिर देखो, अब देखो हाईएस्ट किसकी है, प्लस की है या मल्टीप्लाई की, ऑब्वियसली मल्टीप्लाई है तो हम किसको करेंगे, मल्टीप्लाई वाले को। Four three six three multiply twelve minus multiply, फिर क्या हो जाएगा, अब एक ये है और आपका एक पूरा ये है, तो ऑब्वियसली प्लस कहाँ जाएगा पीछे, four three six three multiply twelve minus multiply plus. जब हमने जो है स्टैक में डाला कि आपको यही सारी चीज़ें दिखाई दी थी, लास्ट में क्या आपका फाइनल आंसर यही आया था, आया था कि नहीं आया था? तो आपको आपसे ये पूछा था कि हाईएस्ट जो है आपको कितने नंबर ऑफ जो है सिंबल्स यहाँ पे दिखाई दिए थे, तो नंबर ऑफ सिंबल्स कितने होंगे स्टैक के अंदर, चार थे, कौन कौन से, प्लस मल्टीप्लाई ब्रैकेट और मल्टीप्लाई। समझ में आया, जैसे ही प्लस आया आपका ये वाला जो है वो पॉप हो गया। क्लियर है भाई, क्लियर है। अगर पहले माइनस होता देन मल्टीप्लाई होता तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी, आप जो है नॉर्मल आप करते तो आपको पांच सिंबल दिखाई देते, ठीक है। कोई डाउट, कोई डाउट भाई, कोई डाउट? ओके, अब मैं एक क्वेश्चन और करवा देती हूँ, एक क्वेश्चन और करवा देती हूँ ताकि जो आप इस चीज़ को अच्छे से समझ सको, या फिर मैं आपको होमवर्क के लिए दे दूँ, होमवर्क के लिए दे दूँ ताकि जो आप मुझे बता सको कि आपको एक टाइम पे कितने जो है नंबर ऑफ सिंबल्स दिखे, ताकि जो है आप इस चीज़ को कर सको। तो क्वेश्चन लिखो, आपका होमवर्क लिखो, फिर जो है हम थोड़े से और क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। होमवर्क लिखो भाई अपना, होमवर्क है आपका ए प्लस बी, हाँ जी ये क्वेश्चन है आपका A plus B divide C multiply D plus E minus F. तो आपको मुझे बताना है कि maximum number of symbol that will appear on the stack one time, ठीक है। तो आपको बताना है कि मैक्सिमम सिंबल जो है आपको स्टैक के अंदर कितने ज़्यादा, कितने जो है विजिबल हुए। तो ये आपका जो है क्वेश्चन है, ऑप्शन देख लो दो तीन चार पाँच, ठीक है। तो ये आपके ऑप्शन हैं, आप मुझे बता देना कि भाई आपका आंसर क्या होगा। फटाफट नोट कीजिए भाई क्वेश्चंस को, नोट कीजिए, नोट कीजिए भाई। हो गया। इसके बाद हम चलते हैं बाकी के क्वेश्चन भी देख लेते हैं ताकि आपका स्टैक वाला जो टॉपिक है वो थोड़ा सा यहाँ पे क्लियर हो जाए, ताकि जो इससे रिलेटेड आप क्वेश्चंस को कर सको, ठीक है। फटाफट एक बार जो है मैं स्टैक की रिवीजन करवा देती हूँ आपको, ताकि जो है आपका स्टैक वाला जो टॉपिक है वो रिवाइज हो जाए। बाकी तो हमें क्लास में करना ही है। तो ये आपका स्टैक है, प्लेट्स वाला मैंने एग्जाम्पल दे दिया। ये आपका जो है जब आप पत्ते खेलते हो, ताश खेलते हो, है ना, तो वो वाला एग्जाम्पल हो गया कार्ड जिसको आप कहते हो। फिर ये आपका स्टैक की रिप्रेजेंटेशन होगी, last in first out, push push करते हैं उसको इंसर्शन कहते हैं, पॉप करते हैं उसको जो है डिलीशन कहते हैं, कि एंड से दोनों चीजें की जाती हैं, ठीक है। बेसिक ऑपरेशन क्या हो गया, पुश करने को आप क्या कहते हो, किसी एलिमेंट को ऐड करना, इंसर्ट करना, उसके अंदर डालना, ठीक है, चीजें ऐड करना। पॉप होता है उस एलिमेंट को बाहर निकालना, समझ में आया। पिक होता है ये देखने के लिए कि जो टॉप है आपका, जो स्टैक का टॉप है तो वो फुल है या नहीं। इस फुल हम यूज करते हैं, भाई आपका जो स्टैक है वो फुल है, क्या हम उसमें और कुछ चीज ऐड कर सकते हैं, कुछ पुश करवा सकते हैं, भाई फुल होगा तो। अब देखो सपोज करो आपके पास एक चीनी का बर्तन है फाइव के जी का, फाइव के जी का आपके पास डब्बा है और चीनी जो है उसके अंदर भरी हुई है पाँच किलो की, पाँच किलो बिल्कुल फुल है ऊपर तक। और आप जो है सपोज आपको एक, एक किलो एक्स्ट्रा जो है चीनी मिल गई, आपके घर में पाँच किलो का बर्तन है, आप पाँच के जी चीनी लाए और आपको उसके साथ एक किलो फ्री मिल गई, ठीक है। तो आप सोचोगे कि यार यार एक किलो भी इसके अंदर घुसा दूं, क्या हो सकता है भाई, जब वो ऑलरेडी फुल है तो आप डालोगे तो वो आपकी जमीन पे जाएगी, आपका काम आपका काम ही ज्यादा होगा, आप उसमें एडजस्ट नहीं कर सकते, है ना। वही है कि आप उस पैकेट को अलग रखो, जब वो, वो खाली हो जाएगा देन आप तब उसके अंदर ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो वही है, जब आपका स्टैक फुल है तो क्या आप उसके ऊपर ओवरलोड कर सकते हो? नहीं कर सकते। अब देखो एम्पटी, एम्पटी का मतलब ये है कि भाई आपका चीनी का बर्तन जो है खाली हो चुका है, एक दाना भी उसके अंदर नहीं है, और आप उसमें से और चीनी निकालना चाहते हो तो कहाँ से निकल जाएंगी? तो भाई इसलिए जो है हम स्टैक को पहले चेक करते हैं। अगर मुझे उसमें से कुछ निकालना है तो पहले मैं डब्बे में झाँक के देखूंगी उसमें कुछ पड़ा है या नहीं। जब डब्बे में कुछ है ही नहीं तो आप कहाँ से निकाल लोगे भाई, नहीं निकाल सकते, ठीक है। तो पहले जब मुझे कुछ निकालना है तो मैं पहले चेक करूंगी कि मेरे पास वो चीज़ अवेलेबल है या नहीं। अगर नहीं है तो भाई उस, उस कंडीशन को कहते हैं अंडरफ्लो। उस कंडीशन को क्या कहते हैं, अंडरफ्लो। समझ में आया? और जब मेरी, जब मेरी चीज ऊपर तक भरी हुई है, मतलब यहाँ तक है, और मैं उसमें कुछ और डालने की सोचूं तो मैं उसको बोलूंगी कि ओवरफ्लो हो गई है, है ना, क्या हो गई है, ओवरफ्लो। समझ में आया? तो क्वेश्चन आता है, कई बार एग्जाम में आया है कि भाई जब खाली हो और हम उसमें कुछ और डिलीट करना चाहें, पॉप करना चाहें, तो उसका, उस, उस केस को क्या कहेंगे, अंडरफ्लो कहेंगे। और जब हमारा ऊपर तक भरा हुआ है, यहाँ तक चीजें आ चुकी हैं और फिर भी हम उसमें चाहते हैं अरे अरे नहीं नहीं और आ जाए, और आ जाए, और आ जाए, तो भाई उस कंडीशन को कहेंगे ओवरफ्लो। क्या कहेंगे, फटाफट मेरे साथ बोलो, क्या कहेंगे, ओवरफ्लो। वेरी गुड, क्लैपिंग कर दो आप सबके लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
तो ये हो गया, इस फुल हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये सब चीज हो गई, ठीक है। पुश के ऑपरेशन हो गए नॉर्मल, आपसे कोई, क्योंकि आपको थ्योरी नहीं लिखनी, आपको कोई ये नहीं कहना कि 15 मार्क्स का आपको जो है पेपर में क्वेश्चन लिखना है, थ्योरी लिखनी होती है तो डेफिनेटली हम एक एक चीज को पढ़ते हैं, एल्गोरिथम वगैरह पढ़ते हैं, लेकिन आपको कुछ नहीं करना, आपके एग्जाम में आएंगे क्वेश्चंस, ठीक है, वो आपको करने हैं, एमसीक्यू क्वेश्चंस करने हैं, तो उसके लिए जो है आपको ये चीजें पता होनी चाहिए। अब कुछ एप्लीकेशंस हैं और ये आपको बहुत अच्छे, देखो क्वेश्चन आता है बैलेंसिंग ऑफ सिंबल्स। अगर मुझे सिंबल्स को बैलेंस करना है, है ना, मुझे सिंबल्स को बैलेंस करना है तो मैं किसका यूज करूंगी, स्टैक का, क्यू का, लिंक लिस्ट का, ट्री का। इस तरीके से आपसे क्वेश्चन आएगा कि भाई आपसे ये नहीं पूछेगा स्टैक की एप्लीकेशन लिख दो, बिल्कुल ऐसा नहीं पूछेगा, बोलेगा balancing of symbols is the best example for, इसके लिए क्या यूज करेंगे, है ना, तो क्या यूज करेंगे, स्टैक का, ठीक है। तो ये जो पॉइंट्स है ये आपको याद रखने हैं। Balancing of symbol is used for stack, ठीक है। स्ट्रिंग रिवर्सल, स्ट्रिंग को रिवर्स करने के लिए, भाई इससे बेस्ट तो कुछ नहीं हो सकता। अगर मुझे स्ट्रिंग को उल्टा फुल्टा करना है, है ना, स्ट्रिंग को मुझे उल्टा फुल्टा करना है, दैट, आ, देखो ये आपकी है, सपोज मुझे ए बी सी इसमें डालना है, ये आपका स्टैक है, मैंने ए डाला, मैंने बी डाला, मैंने सी डाला, सॉरी सी डाला, ठीक है। अब जब मैं इसको बाहर निकालूंगी तो पहले सी निकलेगा, फिर बी निकलेगा, लास्ट में आपका ए आएगा। स्ट्रिंग उल्टी हुई कि नहीं हुई? सीधी स्ट्रिंग ये थी, उल्टी क्या हो गई, सी से स्टार्ट हो गई। तो स्ट्रिंग को रिवर्स करने के लिए भी आप किसका यूज करते हैं, किसका यूज करते हैं, साथ के साथ बोलो किसका यूज करते हो भाई, स्टैक का। सबसे पहले था बैलेंसिंग ऑफ पैरेंथेसिस, ठीक है, पैरेंथेसिस को बैलेंस करने के लिए। सेकेंड है आपका स्ट्रिंग रिवर्सल, थर्ड है आपका अंडू रीडू, ठीक है, अंडू या रीडू के लिए भी आप किसका यूज करते हैं, स्टैक का। ये सिर्फ आपको नाम याद रखने हैं, ठीक है, आप यहाँ से कर देना आराम से। रिकर्शन सबसे इतनी बार क्वेश्चन आता है, सब best example for recursion. Recursion कहाँ यूज किया जाता है, तो स्टैक में यूज किया जाता है। डीएफएस कहाँ यूज किया जाता है, डेप्थ फर्स्ट सर्च, बहुत बार क्वेश्चन एग्जाम में आया है। डीएफएस और बीएफएस बच्चे बार बार एग्जाम में कंफ्यूज हो जाते हैं, क्या हो जाते हैं, डीएफएस और बीएफएस में बच्चे बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं। डीएफएस यूज किया जाता है स्टैक के अंदर और जो आपका ब्रेथ फर्स्ट सर्च है वो यूज किया जाता है क्यू के अंदर। बहुत कंफ्यूजिंग है ये दोनों चीजें क्योंकि टर्म्स एक जैसी हैं। तो डेप्थ, डेप्थ बिल्कुल डेप्थ वाली हम चीज करेंगे स्टैक में, ब्रेथ होती है चौड़ाई, ठीक है, वो हम करते हैं क्यू में। देखो जो क्यू है वो आपका इस तरीके से होता है, फ्रंट और रियर, है ना, स्टैक होता है डेप्थ। तो आप इस तरीके से भी आपके दिमाग में चीजें नहीं बैठती तो आप ऐसे भी बिठा सकते हो, समझ में आया। उसके बाद है बैक ट्रैकिंग में यूज करते हैं, एक्सप्रेशन कन्वर्जन में यूज करते हैं, मेमोरी मैनेजमेंट में यूज करते हैं। ये आपका जो है यहाँ पे आ, ये कुछ पॉइंट्स थे जो आपको याद रखने हैं, ठीक है, क्लियर है भाई, याद रख लोगे, रख लोगे कि नहीं रख लोगे, ठीक है। अब जितनी भी मैंने पॉइंट्स बताए हैं सभी बच्चे जो है कमेंट सेक्शन में लिखेंगे कि क्या क्या पॉइंट्स थे, ठीक है। अब नोटेशन है, यहाँ से तो एग्जामिनर क्वेश्चन पूछेगा ही। देखो ज्यादा स्टैक में से कुछ नहीं आएगा। डेफिनेशन क्या है, पुश पॉप क्या है, फुल क्या होता है, आपका एम्प्टी क्या होता है, फुल में कौन सी कंडीशन आती है, एम्पटी में कौन सी आती है, देन आपके एप्लीकेशंस क्या क्या है, और लास्ट बचा आपका इनफिक्स, प्रीफिक्स और पोस्टफिक्स। या सो आपको कन्वर्जन करने के लिए बोलेगा इनफिक्स को प्रीफिक्स में कर दो, इनफिक्स को पोस्टफिक्स में कर दो, या तो आपसे नॉर्मल कन्वर्जन के लिए बोलेगा, या फिर आपसे कहेगा, जैसे ये क्वेश्चन आया था कि भाई आपको मैक्सिमम जो है कितनी ऑपरेटर्स दिखाई दे रहे हैं स्टैक के अंदर, या फिर जो है इसको सॉल्व करेंगे तो इसका क्या आंसर आएगा, इस तरीके से, ठीक है। इनफिक्स में क्या होता है, जो आपके ऑपरेटर्स होते हैं वो आपके बीच में होते हैं, लाइक माइनस प्लस, देखो बीच में दिखाई दे रहे हैं। आपका प्रीफिक्स क्या होता है, प्री मतलब पहले, प्री मतलब पहले, यहाँ पे जो आपके ऑपरेटर है वो पहले होते हैं। पोस्टफिक्स में आपके ऑपरेटर कहाँ होते हैं, बाद में होते हैं, ठीक है। और इसको पोस्टफिक्स को हम रिवर्स्ड पॉलिश नोटेशन भी कहते हैं। क्या कहते हैं, अगर क्वेश्चन जो है आपसे पूछ ले रिवर्स्ड पॉलिश नोटेशन क्या होता है, तो कंफ्यूज मत होना, रिवर्स्ड पॉलिश नोटेशन क्या हो गया, मैंने तो कभी सुना ही नहीं। या फिर पूछ ले रिवर्स पॉलिश, पॉलिश नोटेशन का दूसरा नाम क्या है, तो पोस्टफिक्स नोटेशन, ठीक है। और पॉलिश नोटेशन आपकी क्या होती है, प्रीफिक्स। कंफ्यूज होने वाली बिल्कुल बात नहीं है, बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट चीजें हैं, पॉइंट टू पॉइंट पढ़ोगे एग्जाम को क्लियर करोगे, एक्स्ट्रा चीजों के पीछे भागोगे तो एग्जाम नहीं होना। अगर आप नॉर्मल डेटा स्ट्रक्चर के बुक उठा के देखो तो इतनी सारी चीजें मिल जाएगी, आप कंफ्यूज हो जाओगे क्या पढ़ूं और क्या छोड़ूं। और एग्जाम है बारह तारीख को, तो भाई छोड़ने वाला तो कुछ नहीं है ऐसा, करना आपको सब कुछ है, लेकिन करना ऐसे है स्मार्ट तरीके से कि भाई आप चीजें आपके दिमाग में भी सेट हो जाएं और एग्जाम में भी आप उसको कर सको। क्लियर है? ओके, ये है आपका सबसे बेस्ट कि भाई यहाँ पर पोस्ट फिक्स आपको देखो ये इनफिक्स दे दिया, इनफिक्स से प्रीफिक्स और प्रीफिक्स से सॉरी इनफिक्स से पोस्ट फिक्स, आपको यही कन्वर्ट करना आएगा, प्रीफिक्स से पोस्ट फिक्स में नहीं कर सकते हैं, ठीक है। एक चीज याद रखना, प्रीफिक्स टू पोस्ट फिक्स नहीं जा सकते हैं, इनफिक्स से प्रीफिक्स, इनफिक्स से पोस्ट फिक्स, ठीक है। यही आपसे एग्जामिनर पूछेगा। तो ये कुछ यहाँ पर सॉल्यूशंस मैंने दिए, ए प्लस बी को कैसे करेंगे, ए प्लस बी को। और जब देखो वैसे तो मैंने आपको हाईएस्ट प्रायोरिटी जस्ट अभी मैंने आपको बताई थी, लेकिन एक चीज याद रखनी है, जब ब्रैकेट में हो चीज, अब देखो ये ये जो है आपका ब्रैकेट में है, क्या है ब्रैकेट में, तो यहाँ पर हम हाईएस्ट प्रायोरिटी नहीं देखेंगे। अब आप सोचोगे कि प्लस की तो लोअर प्रायोरिटी है और ब्रैकेट जो मल्टीप्लाई है उसकी हाईएस्ट है, तो मैं क्या करूं, A plus B C into ऐसे कर दूं। बिल्कुल ऐसे नहीं करना है, बिल्कुल ऐसे नहीं करना है, क्योंकि पहले जो है हम ब्रैकेट वाली चीज को सॉल्व करेंगे। पहले हमेशा ब्रैकेट वाली चीज सॉल्व होती है, क्या होती है, ब्रैकेट वाली, ठीक है। ब्रैकेट में आपका चाहे लो हो चाहे हाई हो, आप पहले ब्रैकेट को सॉल्व करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे ए बी प्लस देन जो है सी मल्टीप्लाई, और अगर ये करना है तो A B plus A B और फिर जो है ये मल्टीप्लाई सी, इस तरीके से आएगा, ठीक है। तो ये चीज आपको जो है ब्रैकेट वाली थोड़ी याद रखनी है। क्लियर है भाई? ये प्रैक्टिस करके देख लेना, बहुत कुछ ज़्यादा नहीं है, ठीक है। ये आपका प्रेसिडेंस है।
ये देखो एक्सपोनेंट की हाईएस्ट होती है, ये जो है राइट एसोसिएटिविटी होती है, राइट टू लेफ्ट। पीछे से देखेंगे भाई, पीछे से एक्सपोनेंट दे रखा है तो उसको चेक करेंगे। फिर जो है सेकंड में आता है आपका मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन, दोनों की सेम प्रायोरिटी होती है, ये लेफ्ट एसोसिएटिव यानी कि लेफ्ट टू राइट चलती है। और एडिशन और जो सब्ट्रैक्शन है उसकी लोवेस्ट प्रायोरिटी होती है, वो, वो भी आपका लेफ्ट टू राइट चलता है, ठीक है। एसोसिएटिविटी पूछ सकता है आपको कि एक्सपोनेंट की एसोसिएटिविटी क्या है, इस तरीके से क्वेश्चन आ जाए, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन अभी तक आए नहीं है। और आपको सोचोगे यार पता नहीं क्या होगा, मतलब बेसिक सा क्वेश्चन है क्या दे दिया, तो ये कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है, बहुत बेसिक चीज़ें हैं, लेकिन एग्जामिनर ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो डिफॉल्ट यहाँ पे दे रखा है, फिर जो है पोस्ट फिक्स इवोल्यूशन एल्गोरिथम, फिर जो है इनफिक्स, प्रीफिक्स और नोटेशन, तो ये आपको दे रखी है। कुछ यहाँ पर जो है मैंने आप लोगों के लिए छोड़े हैं, तो ये आपका होमवर्क है, आप मुझे करके बताएंगे। एक दो मैं आपको समझा देती हूँ। देखो ये वाला देखो, ये वाला देखो, a plus b into c minus d, ठीक है। तो इसमें क्या करना है आपको, पहले प्रीफिक्स करते हैं। ये आपका ब्रैकेट में है तो मैंने कहा था सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व होगी, plus a b multiply minus c d. अब, अब जो है ये कहाँ जाएगा, आगे जाएगा, multiply plus a b minus c d, ठीक है। तो ये जो है आपके यहाँ पे सॉल्यूशन बनेगा, समझ में आया। अब देखो अगर इसी का मुझे पोस्ट फिक्स करना हो तो पोस्ट फिक्स करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए बी प्लस हो जाएगा, सी डी माइनस हो जाएगा, मल्टीप्लाई यहाँ है तो मल्टीप्लाई कहाँ आ जाएगा, बाद में आ जाएगा a b plus c d minus multiply, ठीक है। तो इस तरीके से सॉल्व करेंगे। अब देखो ये वाला b into b minus four into a, a into c, तो आपको ये तो पता है b into b minus four into a, a into c, ठीक है। प्रीफिक्स की बात कर लेते हैं, सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी क्या है, मल्टीप्लाई है और माइनस है, दो ही सिंबल दे रखे हैं, तो ऑब्वियसली मल्टीप्लाई को मल्टीप्लाई लेफ्ट टू राइट जाता है, तो लेफ्ट यही है, तो मल्टीप्लाई पहले बी और बी, ठीक है, माइनस, फिर जो है ये आ गया, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, मल्टीप्लाई फोर ए, ठीक है, इसके बाद अगेन मल्टीप्लाई सी। तो अब हम इसको सॉल्व करेंगे पहले, फिर बाद में माइनस को करेंगे, multiply B B minus multiply multiply four a c. अब क्या हो जाएगा, माइनस, तो minus into B B into into four a c, ठीक है, क्लियर है भाई। अगर इसी का, एक सेकेंड, अगर इसी का मुझे जो है पोस्ट फिक्स करना हो तो क्या करेंगे, अगर मैं इसी का पोस्ट फिक्स करूँ तो क्या करेंगे, b into b minus four into a, a into c, ठीक है। अब पोस्ट फिक्स करके बताओ मुझे तो क्या हो जाएगा, बाद में आ जाएगा b b into minus four a into c into, ठीक है, फिर जो है ये माइनस आ जाएगा, माइनस बाद में आ जाएगा b b into four a, नहीं हाँ four a into c into minus, ठीक है। तो ये जो है आपका क्या बनेगा, पोस्ट फिक्स। पोस्ट फिक्स में ऑपरेटर बाद में आ जाएंगे, प्रीफिक्स में ऑपरेटर पहले आ जाएंगे, ठीक है।
क्लियर है भाई, क्लियर है। ये दो क्वेश्चन आप खुद करके देखना, बहुत ही आसान है। सबसे पहले ये ब्रैकेट सॉल्व हो जाएगी, ब्रैकेट कर देना, फिर जो है अब देखो मल्टीप्लाई डिवाइड की सेम रहती है, लेफ्ट टू राइट चलेंगे तो लेफ्ट में आपका क्या आएगा, मल्टीप्लाई आएगा, तो पहले इसी को सॉल्व करेंगे, समझ में आया। तो इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप चीजें करते हुए जाना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं, आराम से चीजें करोगे तो आराम से क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाओगे, ठीक है। बाकी हम डिटेल में करेंगे। देखो इस तरीके से आपसे क्वेश्चन दे देगा, आपको बोलेगा कि इनफिक्स है और आपको जो है स्टैक को यूज करके बताना है कि इसका आंसर जो है वो क्या आएगा। इस तरीके से आपसे एग्जामिनर में एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है। अब देखो अब ये दे दिया आपको, सपोज ये दे दिया एग्जाम में और बोला कि इसका जो है आपको बताओ कि इसका आपको कैलकुलेट करने के बाद क्या आया। तो ये आपका स्टैक है, सबसे पहले आपने डाला फोर, फिर डाला आपने फाइव, फिर डाला सेवन, फिर डाला टू, फिर डाला प्लस। जैसे ही प्लस आया ये खाली हो गया, ठीक है। जैसे ही प्लस आया, एक सेकेंड, ये एक था, ठीक है, एक सेकेंड, फाइव के बाद क्या था सेवन, फोर फाइव सेवन, फिर टू और फिर था आपका प्लस। जैसे ही प्लस आया तो टू प्लस सेवन क्या हो जाएगा आपका नाइन, क्या हो जाएगा नाइन। ये आपका जो है इस तरीके से हो गया। अब स्टैक में आपका क्या बचा है, अब स्टैक में आपका क्या बचा नाइन, यहाँ पे क्या आ गया नाइन, ठीक है। फिर आया आपका माइनस, जैसे ही माइनस आएगा, जैसे ही माइनस आएगा क्या हो जाएगा फोर नाइन, मतलब नाइन पहले जाएगा फिर माइनस फिर फोर, तो क्या यहाँ से क्या बचा आपका, सॉरी फाइव, तो यहाँ से क्या बचा माइनस फोर, तो ये डिलीट होके यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस फोर। लास्ट में आपका मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई आया माइनस फोर और फोर की मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा माइनस सोलह। तो इस तरीके से एग्जाम में जो है आपको सॉल्व करने को भी दे सकता है, इस तरीके से एग्जाम में सॉल्व करने को दे सकता है भाई। क्लियर है भाई, क्लियर है, ठीक है। एक और सॉल्व करते करके दिखाती हूँ आपको। इनफिक्स भी दे सकता है, प्रीफिक्स भी दे, दे सकता है, ऐसे तो कोई डाउट वाली बात नहीं है कि भाई आपको उसी से देगा या किस कैसे भी आपको दे देगा। आपको नॉर्मल जो है स्टैक में डाल के देखना है और बताना है कि आंसर क्या आएगा। देखो अब नेक्स्ट देखो ये वाला मैंने डाला थ्री, फिर मैंने डाला फोर, जैसे ही आपका प्लस आया तो आपके दोनों जो है वो क्या हो जाएंगे ऐड हो जाएंगे। अब आपके स्टैक में क्या बचा सेवन, फिर आया आपका टू, ठीक है, फिर टू के बाद आपका क्या आया मल्टीप्लाई, तो दो ऑपरेटर हैं सात दूनी चौदह, तो क्या आ गया फोर्टीन, ठीक है। फिर आया आपका सेवन, हाँ फिर आया आपका यहाँ तक हो चुका, मल्टीप्लाई तक हो चुका, फिर आया आपका सेवन, सेवन के बाद आया आपका मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई आते ही हम इसका क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, क्योंकि डिवाइड का सिंबल है तो सात दूनी चौदह, तो आपका जो रिजल्ट बचा वो क्या हुआ कैलकुलेट करने के बाद टू, ठीक है। तो आंसर क्या आ जाएगा टू। इस तरीके से आपसे एग्जामिनर पूछेगा और UPPSC के एग्जाम में आपको ऐसे जो है दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेना भाई, ठीक है। अब देखो कुछ क्वेश्चंस हैं जिनको हम डिस्कस कर लेते हैं। Process of inserting an element in stack, अगर आपको जो है इंसर्ट करना है एलिमेंट को, क्या करना है, ऐड करना है। कहाँ पर ऐड करना है, स्टैक के अंदर। स्टैक के अंदर आपको एलिमेंट को ऐड करना है, तो हम उस ऑपरेशन को क्या कहते हैं, पुश। क्या कहते हैं, पुश ऑपरेशन। तो आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, process of removing an element from the stack. Removing मतलब डिलीट करना, हटाना, मतलब बाहर निकालना, ठीक है। तो उस प्रोसेस को, उस आ, उस ऑपरेशन को क्या कहा जाता है, पॉप। क्या कहा जाता है, पॉप, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे पॉप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in stack user tries to remove an element of empty stack. भाई स्टैक आपका खाली पड़ा है, स्टैक आपका जो है वो बिल्कुल खाली पड़ा है, ठीक है। स्टैक आपका क्या है, खाली पड़ा है और आपको जो है उसमें से कुछ डिलीट करना है। स्टैक में से आपको क्या करना है, कुछ डिलीट करना है खाली स्टैक में से। भैया आपका स्टैक बिल्कुल खाली है, चीनी का बर्तन खाली पड़ा है, उसमें से कुछ चीनी निकालनी है, कैसे निकालोगे भाई, वो तो चमत्कार ही हो सकता है, खाली डब्बे में से तो चीनी निकलने से रही। तो भाई वो आपका एग्जाम्पल होता है अंडरफ्लो का, उसको हम क्या कहते हैं, अंडरफ्लो। इंपॉर्टेंट टर्म है भाई, एग्जाम में, पीजीटी एग्जाम में कई बार आ चुके हैं ये, ठीक है। तो इसको थोड़ा ध्यान से समझना। Pushing an element in stack already having five element of stack five, then stack become, भाई आपका एक स्टैक है और स्टैक का साइज जो है, भाई ये आपका स्टैक है, स्टैक का साइज है पांच, एक दो तीन चार और पांच, पांच साइज है और पांच के पांच देखो पुश आप करना चाहते हो स्टैक के अंदर already having five element, already जो है पांच एलिमेंट और स्टैक का साइज भी पांच ही है। अब देखो ये चीनी का बर्तन है और चीनी का बर्तन पांच किलो का ही है और आप एक किलो चीनी और डालना चाहते हो तो क्या आएगी, आएगी नहीं आएगी। तो उस कंडीशन को क्या कहा जाता है, ओवरफ्लो। ओवरफ्लो, पानी की टंकी भर जाती है, पानी बाहर निकलता है तो क्या कहते हैं, ओवरफ्लो हो गया है, कहते हैं कि नहीं कहते हैं, ठीक है। ओके, आगे देखिए, entries in a stack are ordered. जो स्टैक में एंट्रीज हैं वो क्या होती है, ordered. What is the meaning of this statement, इस स्टेटमेंट का क्या है, मतलब इस स्टेट का स्टेटमेंट का मतलब क्या है। Collection of stack is sortable, stack entries may be compared with the less than operator, the entries are stored in linked list, there is an sequential entry that is one by one, ठीक है। अब ऑर्डर्ड का मतलब क्या होगा, एक सीक्वेंस में है, एक ऑर्डर्ड क्या है, वन टू थ्री फोर इस तरीके से है, ऑर्डर्ड है, ठीक है। तो उसको क्या कहेंगे, उसको हम क्या कहेंगे, सिक्वेंशियल एंट्री है, वो एक के बाद एक, ठीक है। पहले वन आया, फिर टू आया, फिर थ्री आया, फिर फोर, फिर फाइव, फिर सिक्स, फिर सेवन, इस तरीके से, ठीक है। क्लियर है भाई।
नेक्स्ट है which of the following is not the application stack, मतलब एप्लीकेशन कौन सी नहीं है। तो भाई सारी पढ़ी थी, पढ़ी थी कि नहीं पढ़ी थी, अब भूल गए, इतनी जल्दी भूल गए हो क्या, इतनी जल्दी भूल गए हो क्या? जस्ट अभी हमने जो है एप्लीकेशंस देखी थी स्टैक की। तो सबसे पहला था पैरेंथेसिस ऑफ बैलेंसिंग, बैलेंस को पैरेंथेसिस क्या होती है, ये वाली, ये जो ब्रैकेट आपने देखी थी ना, इनको बैलेंस करना, इनको बैलेंस करना, तो ये कहाँ होता है, स्टैक में होता है, तो ये आपकी क्या है, ट्रू है। इसने पूछा है नॉट, तो ये तो ट्रू है। Tracking of local variable at run time, track करना लोकल वेरिएबल को रन टाइम पे, ठीक है, तो ये भी आपका सही है। कंपाइलर सिंटेक्स एनालिजर, ये भी सही है। फिर है आपका, ये भी ट्रू है, ये भी ट्रू है, ये भी ट्रू है। Data transfer between two asynchronous process, मतलब डेटा ट्रांसफर आप करना चाहते हो दो एसिंक्रोनस प्रोसेस के बीच में, तो क्या ये आपने कुछ पढ़ा था, ट्रांसफर से रिलेटेड कुछ देखा था, नहीं देखा, तो ये आपकी स्टैक की एप्लीकेशन नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक सेकेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है consider the usual algorithm determining whether a sequence of parenthesis is balanced, the maximum number of parenthesis that appear on stack at any time. देखो ये वाले क्वेश्चन आपसे एग्जाम में डेफिनेटली आ सकता है, UPPSC के एग्जाम में, लेवल थोड़ा सा अप करने के लिए। तो देखो वन टाइम पे आप कितनी मैक्सिमम जो है आपको दिखाई देंगे। सबसे पहले आया आपका ये वाली ब्रैकेट, ये वाली ब्रैकेट आई, फिर आई आपकी एक और ब्रैकेट, ठीक है। फिर जैसे ही क्लोजिंग ब्रैकेट आएगी, देखो क्लोज ब्रैकेट आते ही एक ब्रैकेट से एक ब्रैकेट उड़ जाती है, समझ में आया? क्लोज ब्रैकेट जैसे ही आएगी आपकी एक ब्रैकेट से एक ब्रैकेट उड़ जाएगी, ठीक है। फिर आया आपका ये वाली ब्रैकेट, फिर आई आपकी ये वाली ब्रैकेट, ठीक है। फिर आपकी जो है एक और क्लोजिंग वाली, जैसे ही क्लोजिंग वाली आई, ये वाली ये वाली क्या हो गई, उड़ गई, ठीक है। फिर एक और जो है क्लोजिंग वाली आई, एक ये वाली हट चुकी है, एक और क्लोजिंग, तो ये हट गई। अभी अब स्टैक में क्या बचा, सिर्फ ये वाली, ठीक है। फिर देखो ये वाला और ये वाला, जैसे ही ये वाली आई, आप ये जैसे ये वाली आएगी ये वाली हट जाएगी, ठीक है। फिर एक और आई, मतलब फिर एक और आई, ये वाली हट गई, फिर एक और आई, ये वाली हट गई, ठीक है। तो बोल रहा है मैक्सिमम जो है, मैक्सिमम जो है एल्गोरिथम कितने, देखो पहले देखो ये, ये और ये, मैक्सिमम हायर कितनी थी, तीन तक ही तो आपको दिखाई दी है, चौथी आई ये वाली हटा दी उसने, है ना। मतलब चौथी तो चौथी हम देखेंगे नहीं, क्योंकि मतलब उसके आते ये वाली तो पॉप हो गई, तो उल्टी ही बाहर चली गई, ठीक है। लेकिन ऑलरेडी इतनी तो तीन तो आप, आपने देखी एंट्री, है ना, तो मैक्सिमम आपने पैरेंथेसिस कितनी देखी स्टैक के अंदर, तीन, तो आपका आंसर हो जाएगा यहाँ से सी ऑप्शन, ठीक है। आगे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, consider the algorithm determining a sequence of parenthesis is balanced. Suppose that you are run the algorithm is a sequence of contain two left parenthesis. आपके पास जो है दो लेफ्ट पैरेंथेसिस हैं और थ्री जो है वो राइट पैरेंथेसिस हैं। बोल रहा है कि maximum number of parenthesis at appear stack at any one time during the computation. बहुत ही आसान, ये वाला और ये वाला, जैसे ही ये वाली आएगी तो ये वाली तो उड़ जाएगी, मतलब एक टाइम पे आपने कितनी देखी, मैक्सिमम तो दो ही देखी, ठीक है। फिर ये वाली आई तो ये वाली चली गई, एक एक फिर ये वाली बची है ना। तो मैक्सिमम पैरेंथेसिस यहाँ पर कितनी देख रहे हो आप, दो, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ से टू। क्लियर है भाई, तो क्या हो जाएगा टू, ठीक है। आगे देखिए, what is the value of postfix expression. आपको जो है पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन की यहाँ पर जो है वैल्यू बतानी है क्या होगी। तो देखिए ये वाला क्वेश्चन है, सिक्स है, थ्री है, टू है, फोर है, ठीक है। क्या आया, जैसे ही प्लस आया ये वाला हट जाएगा, प्लस होके क्या हो जाएगा चार और दो छः, फिर आया माइनस, माइनस आया तो क्या हो जाएगा माइनस सिक्स और थ्री, तो क्या हो जाएगा, क्या बचा यहाँ से थ्री बचा, तो ये वाला हट के क्या बचा थ्री, फिर आया मल्टीप्लाई तो क्या हो जाएगा three into six that is eighteen, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ से अट्ठारह। तो डी ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल सही होगा, ठीक है। अब देखिए टेन क्वेश्चन मैं आपको करवा चुकी हूँ, आपको होमवर्क भी दे चुकी हूँ। इसी के साथ जो आपका स्टैक वाला जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे स्टैक से रिलेटेड हमने सारे डिस्कस किए हैं। और ये जो आपके जो थर्टी टू थर्टी फाइव मिनट्स की जो स्टैक से रिलेटेड क्लास बनी है आपकी, वो बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है आप लोगों के लिए, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है भाई, प्लीज़ इसको देखिएगा। अब हम बात कर लेते हैं एरे की। अब हम बात करेंगे टू डायमेंशन एरे की। वहाँ पर भी जो है एक बच्चे को डाउट था टू डायमेंशन एरे के ऊपर, तो हम उसको इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि वहां से भी एग्जामिनर जो है आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। हाँ जी, अब हम बात करेंगे एरे के ऊपर, ठीक है। एरे के ऊपर बात करने कर रहे हैं, टू डायमेंशन के ऊपर बात करेंगे, टू डायमेंशन पे कैसे आपसे एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ सकता है, तो ये सारी चीजें आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले देखिए एरे होता क्या और एरे के ऊपर कैसे कैसे एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले एरे पे जो क्वेश्चन आएगा वो यही आएगा, आपसे जो है डेफिनेशन पूछ सकता है कि डेफिनेशन क्या है एरे की, ठीक है। तो डेफिनेशन आपसे आ सकती है, डेफिनेशन आ सकती है भी। तो डेफिनेशन में क्या है कि कलेक्शन ऑफ होमोजीनियस एलिमेंट, ठीक है। तो क्वेश्चन देखो एरे के ऊपर कई बार ये क्वेश्चन आया है कि जो आपका एरे है वो होमोजीनियस एलिमेंट का क्या होता है, एक सेट होता है, होता है कि नहीं होता। होमोजीनियस क्या होते हैं, ये होमोजीनियस, ठीक है, होमोजीनियस होते हैं जो सिमिलर टाइप के हों, जो सिमिलर टाइप के डेटा आइटम होते हैं, ठीक है। और जो आप यहाँ पे देखो सिमिलर टाइप डेटा आइटम, लेकिन सिमिलर ना लेके अगर आपको होमोजीनियस दे दे तो कंफ्यूज मत होना। कई बार बोलेगा कि array is not a homogeneous data item, तो जैसे ही नोट लगाया आप सोचोगे अरे यार ये क्या है, होमोजीनियस क्या है, ठीक है। तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए, वैसे तो आपने पढ़ी होंगी, लेकिन बट फिर भी ये है कि आजकल जो है एग्जामिनर घुमाने के लिए ऐसे ऐसे क्वेश्चन जो है आपसे पुट कर सकता है। तो हो, अगर नोट लगा रखा है तो आंसर जो है फटाक से गलत कर देना, मतलब ट्रू फॉल्स जो भी पूछो आप उस तरीके से आंसर कर सकते हो, ठीक है। तो जो है सिमिलर टाइप का डेटा जो है आप यहाँ पर स्टोर करवाते हो एरे के अंदर। तो एरे जो है वो ड्राइव डेटा टाइप है सी प्रोग्रामिंग का, जिसमें आप स्टोर करवा सकते हो primitive data type like int, char, double, float, ठीक है। इंटीजर टाइप के सारे हो सकते हैं, करेक्टर टाइप के हो सकते हैं, फ्लोट टाइप के हो सकते हैं, ठीक है। Array simplest data structure, each data element randomly accessed by using its index number. तो एरे में क्या होता है, हम रैंडमली किसी भी नंबर को क्या कर सकते हैं, असेस कर सकते हैं इंडेक्स नंबर के साथ। अगर मुझे इंडेक्स नंबर पता है तो मैं उसको फटाक से असेस कर सकती हूँ, जो कि अब हमें टू डायमेंशन एरे में देखने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, for example if you want to store the marks of student in six subject, suppose जो है आप छह स्टूडेंट्स के मार्क्स को जो है स्टोर करवाते हो, ठीक है। आपने क्या किया, उनको स्टोर करवाया, और स्टोर कहाँ करवाओगे, ये सारी चीजें कहाँ पे स्टोर होती हैं, कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, ठीक है। Then we don't need to define different variables, तो आपको जो है अलग से वेरिएबल डिफाइन करने की जरूरत नहीं है। भी मार्क्स वन, मार्क्स टू, एक में ही मार्क्स में जो है आप जैसे सिक्स सब्जेक्ट के आप दिखा सकते हो, ठीक है। Like Hindi, English, math, reasoning, सब सबके आप एक में ही दिखा सकते हो। Instead of that we can define an array which can store marks in each subject at the continuous memory location. Clear है? अभी अलग अलग मार्क्स ना डिफाइन करके आप एक ही जगह जो है वो डिफाइन कर सकते हो। प्रॉपर्टीज क्या होंगी, देखो क्वेश्चन जो आएगा वो डेफिनेशन में से, प्रॉपर्टीज में से, एप्लीकेशंस में से, वाई वी यूज्ड एरे, ठीक है। इसके जो न्यूमेरिकल्स हैं यहाँ से, न्यूमेरिकल भी बहुत हाई लेवल नहीं, बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट्स पे से ही आएगा, ठीक है। तो प्रॉपर्टीज क्या है भाई, each element of same data type that and carries the same size, int जो है वो आपका क्या है, फोर बाइट का। Element of the array are stored at continuous contiguous memory location where the first element is stored at the smallest memory location, ठीक है। Element of the array can be randomly randomly access कर सकते हैं क्योंकि इंडेक्स नंबर के साथ हम कहीं से भी डेटा को असेस कर सकते हैं। क्लियर है? Okay, why we need array? तो in computer large number of data similar type, अगर आपका बहुत सारा जो डेटा है वो सिमिलर टाइप का है, हमें बार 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 उसको डिफाइन करना पड़ता था, लेकिन यहाँ पे जो है हम एक ही जगह पे उसको पूरे के पूरे को डिफाइन कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो प्रोग्राम है विदाउट एरे, बिना एरे के यूज किए। देखो आपने मार्क्स वन लिया 56, मार्क्स मार्क्स टू, फिर मार्क्स थ्री, अलग अलग जो है आपने छह सब्जेक्ट से अलग अलग मार्क्स दिखाए, ठीक है। अब एरे के साथ देखो आपने मार्क्स सिक्स लिखा, डायरेक्ट छह सब्जेक्ट्स के मार्क्स लिए और सबको एक में ही डाल दिया, तो ये आपका क्या है, आपका आपकी जो लाइफ है वो इजी हुई कि नहीं हुई?
समझ में आया? एक तो आप कपड़े हाथ से धोते हो, एक वॉशिंग मशीन यूज करते हो, तो वहां पे आप जो वॉशिंग मशीन में कपड़े डाले आप साथ के साथ पढ़ाई कर सकते हो, कर, कर सकते हो कि नहीं कर सकते? जो हाउस वाइफ है उनके लिए बहुत मुश्किल होती है भाई काम करते करते पढ़ना, है ना। जब आप देखो, जब आप हाथ से कपड़े धो रहे हो तो ब्रश मार रहे हो, कभी कुछ कर रहे हो, कभी कुछ कर रहे हो, ठीक है। वॉशिंग मशीन है तो आपने कपड़े डाल दिए, आप आराम से बैठो साइड में और पढ़ते रहो। जब वो मशीन बोलेगी देन आपका काम स्टार्ट होगा, तब तक तो आप रिलैक्स होकर पढ़ाई कर सकते हो। तो मतलब वही है कि भाई चीजें जो है आप लोगों के लिए आसान बना दी गई हैं, ठीक है, क्लियर है। अब देखो कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ एरे ऑपरेशंस, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है भाई, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर मुझे असेस करने में कॉस्ट क्या लगती है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन एग्जामिनर डेफिनेटली पूछेगा। तो ये है आपकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी। देखो भाई, दो तरह की कॉम्प्लेक्सिटी होती है, वैसे मैं इनको डिटेल में करवाऊंगी, अभी थोड़ा सा समझ लो, क्योंकि एल्गोरिथम पढ़ेंगे तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या होती है, क्यों मेजर करते हैं, ठीक है। कि हमें किसी चीज़ को ढूंढने में, किसी चीज़ को ऐड करने में, मुझे किसी कहीं किसी चीज़ को निकालने में कितना टाइम लग रहा है, तो वो होता है आपका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, ठीक है। तो सर्च करने में अगर मैं पर्टिकुलर जो है एरे में किसी भी आइटम को सर्च करती हूँ तो मुझे कितना टाइम लगेगा, क्योंकि रैंडमली डेटा को असेस कर सकते हैं, क्यों, इंडेक्स नंबर है मेरे पास, ठीक है, तो इंडेक्स मैं फटाक से उसको जो है कर सकती हूँ। तो असेस करें, मुझे डेटा कुछ भी ढूंढ रही हूँ मैं, तो मुझे कितना टाइम लगेगा, असेस कर रही हूँ मैं किसी पर्टिकुलर को, तो मुझे कितना टाइम लगेगा, ऑर्डर वन, ठीक है। सर्च करने में, सर्च वही है, आपको नहीं पता कि वो स्टार्टिंग में पड़ा है या लास्ट में पड़ा है, आपको ढूंढना तो आपको सारी जगह देखना पड़ेगा। सर्च करने में ऑर्डर एन, इंसर्शन करने में ऑर्डर एन, डिलीशन करने में भी ऑर्डर एन, क्योंकि होमोजीनियस है, सीक्वेंस एलिमेंट है, आपको वन बाय वन करके चीजें जानी पड़ेंगी, ठीक है। लेकिन आप किसी भी चीज को असेस करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको ऑर्डर वन लगेगा। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की बात करूँ तो ऑर्डर ऑफ एन। एडवांटेज क्या होंगी, ग्रुप ऑफ वेरिएबल है, आपका टाइम आसान हो गया, कैसे हो गया वो आप देख लेना, क्योंकि ये चीजें मैं आपको डिटेल में करवाऊंगी, ठीक है। अब यहाँ पे देखो मेमोरी एलोकेशन, तो आपको zero, one based, N based, N indexing वगैरह। तो बेस इंडेक्स, बेस इंडेक्स क्या होता है कि जो आपका फर्स्ट एलिमेंट होता है एरे का, वो आपका जो है यहाँ पे जैसे एरे जीरो, तो यहाँ पे जो आपका फर्स्ट एलिमेंट है वो किसको दिखाएगा, बेस एड्रेस को, ठीक है। तो देखो यहाँ पर देखो आप एरे ऑफ साइज, एरे का साइज कितना है, पांच, एक दो तीन चार पांच। हम इसको लिखेंगे कैसे, जीरो से लेके पांच तक, जीरो से हमेशा इंडेक्स जो है वो जीरो से स्टार्ट होगा, ठीक है। Zero based indexing approach, the base address of array is hundred byte. जो बेस एड्रेस है ए जीरो का वो क्या है, हंड्रेड बाइट का, ठीक है। A zero and the four byte, each element of four byte in memory. हर एक जो है वो चार चार, क्योंकि हर एक यहाँ पे देखो ना एड्रेस जो है वो कितना बाइट ले रहा है, चार चार बाइट ले रहा है। तो भाई ये हंड्रेड है, हंड्रेड से स्टार्ट हुआ ये, नेक्स्ट में चार बाइट ऐड करेंगे तो वन जीरो फोर, नेक्स्ट में चार, वन जीरो एट, फिर फिर चार, फिर चार, ठीक है। तो इस तरीके से एक सौ सोलह, एक सौ सोलह पे मुझे क्या मिल जाएगा, एरे ऑफ फोर, ठीक है, जो भी स्टोर्ड है मेरा वो मुझे यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। अब Base address, element size, which type of indexing. तो सबसे पहले हम वन डायमेंशन की बात करते हैं। वन डायमेंशन में क्या होता है कि ना आपका रो होता है ना आपका कॉलम होता है, ठीक है। मतलब रो कॉलम वाली बात नहीं आती, डायरेक्ट आपका जो है वन डायमेंशन। एक एक देखो यहाँ पे आप देख सकते हो बाइट एड्रेस और एलिमेंट ऑफ ए आई, ये कोई फिक्स नहीं है कि ये रो ही है ये कॉलम ही है, ठीक है। तो देखो ये आपका क्या है, बेस एड्रेस, क्योंकि बेस एड्रेस तो आपको ऐड करना पड़ेगा। साइज, जो भी आपका साइज, जैसे वहां पर फोर बाइट गिवन था, ठीक है। फिर आई, जो भी आप आई ढूंढ रहे हो ये वाला आई, ठीक है, और फर्स्ट इंडेक्स, जो भी आपका फर्स्ट इंडेक्स है वो। तो यहाँ पे देखो माइनस टेन प्लस टू, और देखो आपको अगर टोटल एलिमेंट इसमें से निकालने हैं तो टोटल एलिमेंट कैसे निकालोगे, upper bound minus lower bound plus one, ये फॉर्मूला होता है। टोटल जो आपके टोटल एलिमेंट्स अगर आपको एरे में निकालने हैं तो upper bound minus lower bound plus one, ठीक है। अपर बाउंड क्या है यहाँ पे टू, लोअर बाउंड क्या है माइनस टेन, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा plus ten plus one, that is thirteen. कितने एलिमेंट है थर्टीन, ठीक है। बेस एड्रेस क्या है ट्रिपल नाइन, आपका जो साइज ऑफ एलिमेंट क्या है टू, और आपको लोकेशन ए ऑफ आई यानी कि माइनस वन की आपको लोकेशन निकालनी है माइनस वन की, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका base address triple nine plus size क्या है टू, आई क्या है आपका, आई क्या है माइनस वन, और फर्स्ट इंडेक्स आपका क्या है माइनस टेन, फर्स्ट इंडेक्स क्या है माइनस टेन, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, क्लियर है भाई, into two, triple nine plus two nine into two क्या हो जाएगा एटीन, एटीन टू जा थर्टी सिक्स, तो यहाँ पे ऐड कर दो नौ छः वन जीरो थ्री फाइव के समथिंग आएगा, मतलब इसको ऐड करके देख लेना भाई, एक सेकेंड, अरे नहीं मैंने ये पीछे क्यों कर दिया, ये आगे लिख दिया ना मैंने, ठीक है, एटीन ही आएगा भाई, ये मैंने दो बार दो की मल्टीप्लाई कर दी, जो साइज एड्रेस था वो एक बार ही लिखना है, मैंने आगे पीछे दोनों जगह लिख दिया, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका ट्रिपल नाइन में हम एटीन को ऐड कर देंगे, ट्रिपल नाइन में एटीन को ऐड कर देंगे तो सत्रह और जीरो और वन और जीरो, तो वन जीरो वन सेवन जो है आपका आंसर होगा। क्लियर है भाई, ठीक है। ये दो बार मैंने कर दिया था, ये आप देख लेना, ठीक है। ये फॉर्मूला है भाई, ये फॉर्मूला है, ये चीज याद रख लेना, ये वन एड्रेस का है, ठीक है। अब देखो पासिंग यहाँ पे आप देखो अब टू डायमेंशन है, टू डायमेंशन में क्या होगा, डायमेंशन है तो आपका रो और कॉलम होते हैं, ठीक है, रो और कॉलम। और मुझे टोटल एलिमेंट निकालने हैं, अगर टोटल एलिमेंट मुझे टू डायमेंशन एरे में फाइंड आउट करने हैं तो मैं क्या करती हूँ, रो इंटू कॉलम। सपोज जो है आपके पास रो है टू और कॉलम है थ्री, तो टोटल एलिमेंट यहाँ पे क्या हो जाएंगे दो into three that is six. देखो रो कितनी है दो, कॉलम कितने हैं तीन, तो एक दो तीन चार पाँच छः, तो रो कितनी हुई दो, कॉलम कितने हैं तीन, तो एलिमेंट कितने हैं भाई छः। समझ में आया? तो अगर आपको टोटल एलिमेंट निकालने के लिए बोल दे, अगर आपको टोटल एलिमेंट निकालने के लिए बोले और आपके पास जो है रो और कॉलम है तो आप डायरेक्ट उनकी मल्टीप्लाई कर देंगे, ज़्यादा आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। क्लियर है भाई? क्लियर है? आगे देखो, ये देखो भाई, ये आपका जो है इस तरीके से टू डायमेंशन एरे दिखा रखा है, ये आपकी रो है और ये जो है ये आपका पर्टिकुलर क्या है, कॉलम है, ठीक है। अब जो आपका टू डायमेंशन एरे है यहाँ पर जो है हम क्या करते हैं, रो रो मेजर भी होता है और कॉलम मेजर भी होता है। ये मैं डिटेल में करवाऊंगी इसलिए मैं थोड़ा सा जल्दी करवा रही हूँ, ठीक है। देखो ये जो है आपका रो मेजरिंग भी होता है और ये आपका कॉलम मेजर भी होता है। तो आपसे जो है एग्जाम में क्वेश्चन देगा तो आपको साथ साथ मेंशन देगा कि भी आपको रो मेजर निकालना है या कॉलम मेजर। जब आपको रो मेजर निकालने के लिए बोले तो रो मेजर में आप इस तरीके से मेजरमेंट करते हो, ये वाला, एक सेकेंड में कलर चेंज कर लेती हूँ, ये वाला, यहाँ से यहाँ से यहाँ से इस तरीके से। देखो A one one, A one two, A one three, फिर A two one, A two two, फिर ए टू थ्री, ठीक है, फिर A three one, A three two और ए थ्री थ्री, इस तरीके से, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, column row measure. Column measure की बात करें तो ये वाली लाइन जो है वो पूरी ऐसे सीधी आ जाएगी, A one one, A one two, A three three, A one three, समझ में आया? ये जो पूरी रो है वो ऐसे आ जाएगी। ये देखो A one one, A two one, A three one, मतलब हम जो है इसको कैसे मेजर करेंगे, हम इसको ऐसे ऐसे, हम पहले ऐसे ऐसे कर रहे थे, अब हम ऐसे और ऐसे करेंगे कॉलम मेजर के अंदर, ठीक है। अब दोनों के फॉर्मूले हैं वो देख लो। सबसे पहले आपका column row measure, row measure में सबसे पहले आएगा आपका बेस एड्रेस, जो भी आपका बेस एड्रेस है वो हो जाएगा, जो भी आपका साइज है यहाँ पर वो आ जाएगा, टोटल कॉलम कितने हैं वो, क्योंकि हम बात कर रहे हैं रो मेजर की, तो रो मेजर में जितने भी कॉलम है पहले कॉलम से होगी। देखो रो मेजर में कॉलम से होगी, कॉलम मेजर में रो से होगी, ये चीज याद रखना। आई आपका जो भी दे रखा है, आई माइनस लोअर बाउंड किसका, रो का, ठीक है, और फिर जे माइनस जो भी आपका कॉलम का है वो माइनस कर देंगे। अब देखो सपोज यहाँ पे क्वेश्चन आपको गिवन है ये वाला, देखो आपके पास यहाँ पे ये दे दिया ए टेन टेन ये और ये, तो यहाँ पे अगर मैं रो की बात करूँ तो यहाँ पे रो कितनी है, ये लोअर बाउंड है रो का और ये अपर बाउंड है रो का, ये लोअर बाउंड है कॉलम का और ये अपर बाउंड है किसका, कॉलम का। समझ में आई इस तरीके से। अब मैं इसको निकालूं तो कैसे निकालूंगी, upper bound minus lower bound plus one, तो thirty minus ten plus one that is twenty one आपकी रो है। सेवेंटी फाइव माइनस फिफ्टी फाइव कितना हो जाएगा, twenty, twenty plus one that is twenty one आपके कॉलम, मतलब इक्कीस रो है और इक्कीस कॉलम है। समझ में आया? अब बेस एड्रेस आपको कितना दे रखा है, जीरो, और साइज की मैं बात करूं यहाँ पे साइज दे रखा है चार एलिमेंट, चार बाइट, ठीक है, और आपको आई और जे की वैल्यू दे दी ए पंद्रह और एक सिक्सटी एट, ठीक है। अब निकाल लो, बस वैल्यू पुट करनी है। बेस एड्रेस आपका क्या है, जीरो, साइज क्या है आपका फोर, कॉलम कितने हैं अभी टोटल, अभी मैंने निकाले इक्कीस, ठीक है, इंटू आई क्या है आपका, आई क्या है भाई, ये आई है और ये आपका जे है, तो आई क्या है पंद्रह, लोअर बाउंड रो का क्या है टेन, प्लस जे आपका कितना है sixty eight, lower bound column का कितना है फिफ्टी फाइव, और ये बंद। सॉल्व कर लो, zero plus four twenty one into five plus ये कितना हो जाएगा थ्री और एक, ठीक है, तो चार प्लस पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस और प्लस थर्टीन, तो कितना हो जाएगा चार पंजा बीस, चार एकम चार और प्लस में तेरह, तो यहाँ पे हो जाएगा ये three three four thirty three. तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर क्या आएगा फोर थर्टी थ्री। समझ में आया भाई? देखो रो है तो कॉलम लेंगे, टोटल कॉलम लेंगे भाई, रो वाले के आई के साथ, आई के साथ, समझ में आया, आई के साथ, ठीक है। अब ऐसे ही अगर मैं कॉलम मेजर की बात करूं तो सेम है आपका फॉर्मूला, बस यहाँ पे मल्टीप्लाई किसके साथ हो जाएगी, रो के साथ, और रो की मल्टीप्लाई करेंगे हम किसके साथ, जे के साथ। समझ में आया? वहां पे हम जो है रो के साथ ही कर रहे थे, आई के साथ कर रहे थे कॉलम की, और यहाँ पे हम रो की करेंगे जो भी आपका कॉलम है उसके साथ, ठीक है। आप देख लो क्वेश्चन देख लो क्या बोल रहा है, ये है। अब यहाँ पे मैं टोटल एलिमेंट की बात करूं तो रो में आपके टोटल एलिमेंट कितने हैं, पच्चीस minus upper bound minus minus lower bound plus one, तो पच्चीस प्लस पाँच, सॉरी बीस प्लस पाँच पच्चीस और एक छब्बीस, तो यहाँ पे हो गए छब्बीस। सत्तर माइनस बीस plus one that is fifty one, ठीक है। बेस एड्रेस क्या है आपका एक हज़ार बीस, ठीक है। जमा में टोटल आपकी जो है रो रो बतानी है, रो कितनी है छब्बीस। आपके कॉलम कॉलम क्या हो जाएंगे यहाँ पे, आई और जे की वैल्यू क्या है, जे आपका क्या है thirty, thirty minus twenty plus आपकी रो कितनी है जीरो माइनस और माइनस पाँच, ठीक है। तो एक हज़ार बीस जमा में छब्बीस, यहाँ से क्या आ जाएगा दस, जमा में यहाँ से क्या आ जाएगा पाँच, ठीक है। तो एक हज़ार बीस जमा में दो सौ पंद्रह, सॉरी दो सौ साठ हो गया, हो गया ना, टू सिक्सटी और टू सिक्सटी फाइव ऐड कर दो भाई। और सॉरी भाई सॉरी साइज और साइज और मल्टी मल्टीप्लाई करना भूल गए ना, साइज मल्टीप्लाई करना भूल गए, ठीक है। तो इसके साथ जो है आपका साइज की और मल्टीप्लाई हो जाएगी, यानी टू सिक्सटी फाइव के साथ हम एट की मल्टीप्लाई और करेंगे, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई करो क्या आ जाएगा, एट फोर ज़ा फोर्टी फोर, अड़तालीस और चार फिफ्टी टू फाइव और आठ दूनी सोलह, सोलह और पाँच।
इक्कीस, ठीक है। एक हज़ार बीस और इक्कीस सौ बीस, तो क्या हो जाएगा three one zero, three one four zero, that is three one four zero byte. तो आपका आंसर हो जाएगा ये वाला। समझ में आया? समझ में आया? आपको बस फॉर्मूले याद करना है, बाकी आपका कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो ये था आपका रो और कॉलम मेजर वाला। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। आ, बाकी तो जो क्वेश्चंस हैं वो हम बाद में करेंगे, जो क्योंकि डिटेलिंग हमें बाद में करनी है। आज जो हमारी डाउट क्लास थी, कुछ हमने स्टैक का इंपॉर्टेंट पार्ट देखा, कुछ हमने एरे का इंपॉर्टेंट पार्ट देखा। जितना हमने एरे का देखा है वो भी आपका इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से भी एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है, और जितना हमने स्टैक वाला पार्ट देखा था वो भी आपका इंपॉर्टेंट था, क्योंकि वहाँ से भी जो है एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पुट करता है, ठीक है। तो आई होप आप, आपको आज वाली क्लास काफ़ी अच्छी लगी होगी। लगी है तो फटाफट लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से आपको three to four question exam में देखने को मिल सकते हैं, गारंटी है एक तरीके से, मतलब स्टैक और एरे का मिला के आपको, क्योंकि अगर हम डेटा स्ट्रक्चर का वेटेज मांग माने तो आपको जो है टेन टू ट्वेल्व मार्क्स का जो है, मिनिमम टेन मार्क्स का तो आपका आएगा ही आएगा, और स्टैक में से क्वेश्चन ना आए ऐसा हो नहीं सकता, एरे में से भी जो है आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। तो भाई स्टैक में से दो या तीन क्वेश्चन कंफर्म है, दो क्वेश्चन तो आएंगे ही आएंगे, ठीक है। तो आपका एक तरीके से तीन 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 मार्क्स का तो पक्का हो ही गया है, ठीक है। Three to four marks vary कर सकता है, बाकी आएगा डेफिनेट है, ठीक है। क्लास अच्छी लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए अगर आप चैनल पर नए हैं तो, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। तो फिर मिलेंगे नई क्लास में कल अपने अगले आगे सब्जेक्ट के साथ। तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.